हेलो स्टूडेंट, मैं SHIVAM RAJAWAT यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप सब बेहतर होंगे। बच्चों, आज हमने रेशियो की एक नई क्लास स्टार्ट करनी है। इससे पहले रेशियो की पहली क्लास की थी जिसमें बेसिक था, बेसिक कॉन्सेप्ट सारे बताए थे। उसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड आज आपको क्वेश्चन कराएँगे, ठीक है। जिसने ये क्लास इसके पहले वाली नहीं देखी है तो एक बार उसको देख लीजिएगा, ठीक है, तो बेहतर समझ में आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग, है ना। मैंने आपको बताया था रेशियो में जैसे एक्स वाई अलग अलग अनुपात में है तो एक्स वाई जेड का अनुपात है, उन्हीं से लेके हमारा क्वेश्चन है, उन्हीं से लेके है। देखिए जरा क्या है पहला क्वेश्चन लिखा है, यदि x बराबर एक बटे तीन वाई लिखा है तो x बराबर एक बटे तीन वाई लिखा है, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि x बटे वाई बराबर में लिख दें एक बटे तीन? तो बोले लिख सकते हैं। जब लिख सकते हैं तो ये भी तो लिख सकते हैं x अनुपात y बराबर एक अनुपात तीन। वही बात है, जो बात यहाँ लिखी वही हमने यहाँ लिखी। Y बराबर एक बटे दो जेड लिखा है तो अगर हम z को इधर ले आएँगे तो y अनुपात जो z का अनुपात आ जाएगा, या y बटे z लिखोगे तो z अपॉन में आ जाएगा, तो एक अनुपात कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। कितना आएगा, एक अनुपात दो। क्लियर? अभी आप समझिए यहाँ पे y तीन है और यहाँ पे y कितना है, एक है। जब y दोनों जगह है तो दोनों जगह y को बराबर होना चाहिए, तो इसमें मल्टीप्लाई कितने से करेंगे, तो आप कहोगे तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो x y z का डायरेक्ट हमारा जो रेशियो आएगा वो डायरेक्ट रेशियो आ जाएगा। X का मान कितना रहा, वन ही रहा। Y का जब पहले यहाँ वन था, तीन का मल्टीप्लाई किया, यहाँ भी तीन है तो y हो जाएगा तीन, और z जो हो जाएगा वो तीन का मल्टीप्लाई करने पे कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। एक तीन छह अनुपात आ जाएगा। क्लियर? बहुत सिंपल सा, बहुत बिल्कुल एक लाइन का हमारा क्वेश्चन था, तो आप उम्मीद करते हैं आपको समझ आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर इसको और आप आसानी से करना चाहते हैं कि हम इसको और भी आसानी से करना चाहते हैं, सर हम इतना लंबा चौड़ा नहीं करना चाहते हैं, तो आप देखो देखो हम तुमको एक और आसान तरीके से बता रहे हैं, ठीक है, जिसको हम ट्रिक पे भी कह सकते हैं और एक लाइन में क्वेश्चन हमारा हो जाएगा। मैंने आपसे बताया अगर संख्याओं के भाग परस्पर बराबर हैं, मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर संख्याओं के भाग परस्पर बराबर हैं तो उनका अनुपात ही, जो उनका जो अनुपात होगा वो उनका व्युत्क्रमण होगा। जैसे x बराबर एक बटे तीन वाई लिखा है तो हम x और y का अगर अनुपात निकालना चाहें तो x के साथ में वन है, वन का मल्टीप्लाई करोगे तो इन्वर्स करोगे तो वन ही रहेगा, एक बटे तीन का कितना हो जाएगा तो आप कहोगे तीन हो जाएगा। एक्स वाई का अनुपात एक तीन आ गया, एक्स वाई का अगर एक तीन आ गया तो आप ये देखो कि कहां कहां पे एक्स और वाई एक और तीन है, एक तीन यहाँ एक्स वाई नहीं है, यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे नहीं, केवल एक मिला, एक लाइन में हमारा आंसर आ गया। हमें आगे सॉल्व ही नहीं करना है, एक लाइन में ही हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है।
चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अभी आपको एक एक लाइन पे ये सारे क्वेश्चन समझाते हैं। जैसे ये क्वेश्चन है, इसको भी मैं बेसिक बता चुका हूं एबीसी करके कैसे आप इसको एक लाइन में सेकेंडों में कैसे क्वेश्चन करेंगे। जरा देखिए जरा, ये एक्स वाई जेड के अनुपात लिखे हैं, क्या लिखा है, ये एक्स वाई जेड का अनुपात लिखा है, ये ए बी का दिया है, बी सी का दिया है, सी डी का दिया है, सबके अलग अलग रेशियो दिए हैं। आप देखो इनको कैसे कितनी आसानी से, यहाँ ए और बी किस अनुपात में है, दो और तीन में। ये देखो अठारह चौदह है, हो नहीं सकता है, बारह पंद्रह है, तीन से काटोगे तीन चौको बारह, तीन पच्चे पंद्रह, ये भी असंभव है। और अगर ये बारह और अठारह लिखा है ए बी का, दो तीन ए बी आना चाहिए, छह से छोटा करो, छह दूनी बारह, छह तिरका अठारह, ये दोनों ए बी का हो सकता है। इसको अगर हम तीन से छोटा करेंगे पांच आ जाएगा, चार आ जाएगा, तो ये भी हमारा गलत हो गया, आंसर हमारा सी सही। नहीं समझ में, ज्यादा जल्दी हो गया, चलो दोबारा मैं बताता हूं फिर से आप देखिएगा। इस मेथड को कहते हैं, कहते हैं ऑप्शन एलिमिनेट करना। जो ऑप्शन जब हमें कभी ऐसी सिचुएशन आ जाए कि हमें सही आंसर नहीं पता है, जब सही नहीं पता है तो हम गलत आंसर कौन है उनको अलग कर देते हैं। जैसे आप ए बी सी, ये ए लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, ये ए लिखा हुआ है, ये बी लिखा हुआ है, ये सी लिखा हुआ है और ये क्या लिखा है, डी लिखा हुआ है। ए बी सी डी की बात कर रहे हैं, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये क्या है, डी है। बहुत आसानी से आप देखिए, जरा मुझे बताइए, यहां से मैं सॉल्व करना प्रयास कर रहा हूं, सी और डी के बीच में अनुपात कितने का है, चौदह पंद्रह का। यहां देखो बारह पंद्रह है, गलत हो गया, अठारह चौदह है, गलत है, चौदह पंद्रह है, ये आंसर हो सकता है, चौदह अठारह है, गलत हो गया। एक लाइन में हमारा आंसर आ गया, एक लाइन में पूरा हमें सॉल्व नहीं करना पड़ा, वरना इसी क्वेश्चन को कितना लंबा करते हैं आपको खूब अच्छी तरीके से पता है। इसे ऑप्शन एलिमिनेट कहते हैं। बेसिक हमने सिखा दिया था पिछली क्लास में, exam ओरिएंट में exam ओरिएंटेड क्वेश्चन exam में कैसे करेंगे वो हमने बताया। पहला नहीं समझ में आया आपका, आप दूसरा देखो, कोई जरूरत नहीं कि आप एक ही बार में सब कुछ सीख लो। आप दूसरे क्वेश्चन पे देखिए, उससे भी बड़ा क्वेश्चन लिखा है, बच्चा बड़ा परेशान हो जाता है, सर इतना बड़ा क्वेश्चन आएगा तो हम कैसे करेंगे। अरे हमने कहा सेकंडों में करेंगे। आप देखिए सी और डी का अनुपात पांच छह तीन चार है, तो क्या हम ऐसे लिख सकते हैं सी डी को? आप ऐसे करो, इसको ये चार इधर चला जाएगा या दो से इसको काट दो, ये दो आ जाएगा, ये तीन आ जाएगा, तीन इधर चला जाएगा, दो का इधर मल्टीप्लाई करोगे, सी और डी में जो अनुपात आएगा दस नौ का आएगा। मुझे ये बताइए, यहां से हमने सी डी का अनुपात दस नौ निकाला, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी। सी डी में दस नौ कहां है? यहां आठ दस है, बिल्कुल गलत है, दस नौ है सही है, नौ दस है गलत है, आठ दस है गलत है, एक ही आंसर है, एक ही आंसर आया, बस सी डी का अनुपात निकालिए सीधे सीधे। सी डी से नहीं निकालना चाहो बीसी से निकाल लो, ए बी से निकालो, कहीं से भी निकाल लो, आपका एक लाइन में आंसर आ जाएगा। क्लियर हुआ? चलो अगला चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चौथा क्वेश्चन हमारा देखिए क्या, ये भी कुछ वैसे ही क्वेश्चन है, इसको जरा ध्यान से देखो।
इस पे भी देखो ए बी का दो बटे नौ, एक बटे तीन दे रखा है। बी सी का, ये देखो ए बी सी ये ए है बी है सी है और डी है। आप ए बी से ही निकालना चाहते हो तो इसी को देखो हम ले लेते हैं, ध्यान से देखिएगा। अगर हम तीन से काट देंगे ये तीन आ जाएगा, तीन इधर चला जाएगा, दो और तीन आ जाएगा, ये ए और बी का अनुपात आ गया। ए बी का अनुपात कितना आ गया, तो बोले दो तीन आ गया। ए और बी में दो तीन होना चाहिए, इसको अगर हम छोटा करेंगे तो ये दो तीन हो सकता है, बोले हाँ हो सकता है, तो आंसर हो सकता है। चार दूनी आठ, चार तीन बारह, ये भी दो तीन है तो ये भी हो सकता है। आठ दूनी सोलह, आठ त्रिका चौबीस, बोले ये भी दो तीन है, तीनों आंसर हो सकते हैं। इसको अगर तुम काटोगे पांच से काटोगे पांच छक्का तीस, पांच सत्ते पैंतीस, ये आंसर नहीं हो सकता। ये तीन आंसर संभव है जो हमने ए बी का देखा। हमने कहा ठीक है भाई ए बी का देखा, अब हम सी डी का देख लेते हैं। जरा सी डी पे नजर डालो, पांच से इसको छोटा कर दोगे इधर दो आ जाएगा, दो का इधर मल्टीप्लाई कर दोगे, सी और डी का मान आ जाएगा कितना आ जाएगा, सात अनुपात छह आ जाएगा। ठीक है, सात अनुपात छह, सी और डी में सात छह का रेशियो होना चाहिए। यहां देख कितना दे रखा है, तो बोले सात नौ का है, गलत है। यहां आज देखो कितना दे रखा है, तो ये दे रखा पंद्रह सात, ये भी गलत है। ये सी डी नहीं, ये डी और सी लिखा होगा यहाँ पे भैया, इसको सही कर लेना, ये डी और सी अनुपात होगा, जो अनुपात होगा वो डी और सी होगा। तो ये देखो, अब देखो डी सी अगर डी और सी, ये डी है और ये कौन है, सी है। और अगर हम सी डी लिखना चाहेंगे तो सी डी जो हमारा आएगा वो छह अनुपात सात आ जाएगा। कितना आ जाएगा, छह सात। तो ये देखो पंद्रह सात गलत है, ये चौबीस, ये तो पहले ही गलत हो गया, तो ऑप्शन यही मिला। आप पांच से काटोगे पांच छक्का तीस, पांच सत्ते पैंतीस, ऑप्शन नंबर आपका सी सही निकला। ऑप्शन एलिमिनेट करते हैं हम, जो गलत आंसर है उसको अलग कर देते हैं, यहाँ पे सही कर लेना, सी डी नहीं डी सी था। जो गलत आंसर है उसको अलग कर दिया, अपने आप हमें सही आंसर पता चल गया। ठीक है, चलो सारी जगह ये लगेगा। अब इसको भी जरा ध्यान से देखिएगा थोड़ा सा, ये भी क्वेश्चन क्या है, इस पे क्वेश्चन आगे बोला गया है आपसे क्या है कि यदि ए बी सी, अब ध्यान से देखो क्या क्या मान दिया है, ए बी सी का दिया है चार सात ग्यारह, बी सी डी का दिया है इक्कीस तैंतीस और चौवालीस। तो ए बी सी डी का मान पूछा है, देखो कितना आसानी से निकाल सकते हैं। आप ऐसे करो, यहां पे कौन कौन है, ए बी सी, और यहां कौन है, बी सी डी। यहां पे देखो कौन लिखा है, बी और सी लिखा है, यहां भी कौन है, बी और सी। बी और सी को बराबर होना चाहिए। बी यहां कितने पे है, तो बोला इक्कीस का है, बी कितने का है, इक्कीस का, सी कितने का है, तैंतीस का, यहां बी कितने का है, सात का, ग्यारह का। अगर इस पूरे में हम तीन का मल्टीप्लाई कर दें तो तुम्हारा ए बी सी डी जरा मुझे बताओ कितना आ जाएगा। ए बी सी आ जाएगा, तीन का मल्टीप्लाई करोगे तीन चौको बारह आ जाएगा, तीन सत्ते इक्कीस आ जाएगा और ग्यारह तय तैंतीस आ जाएगा। ये हमें हमारा मालूम चल गया, ए बी सी का अनुपात मालूम चल गया। ए बी सी का ये लिखा है, बी और सी यहां भी देखो इक्कीस तैंतीस लिखा है, तो डी अपने आप लिख देंगे सीधे सीधे, कितना लिख देंगे, चौवालीस लिख देंगे। तो ए बी सी डी का बारह इक्कीस तैंतीस चौवालीस, बारह इक्कीस तैंतीस चौवालीस, कौन सा आंसर है, पहले ही आंसर बोलो, बात समझ में आई या नहीं? आप ऐसे नहीं करना चाहते, ऑप्शन एलिमिनेट करना चाहते तो उससे भी कर सकते हैं। ठीक है, चलो।
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाँ, ये भी देखिए थोड़ा सा नया कॉन्सेप्ट है, पीछे मैंने बताया था उसी का है। X और y का दिया है, x अनुपात y का मान तीन अनुपात एक लिखा है। जैसे हमने देखा x अनुपात y का जो मान लिखा है वो कितना लिखा है, तीन अनुपात एक लिखा है। इसका मतलब है x की जगह तीन और y की जगह एक लिख सकते हैं। आपसे पूछा x cube तो तीन का क्यूब कर दो, माइनस का y cube एक का क्यूब कर दो, ठीक है भाई, अनुपात लगा दो, x cube तो फिर से तीन का क्यूब हो जाएगा, प्लस में y cube एक का क्यूब हो जाएगा। तीन का क्यूब कितना हो गया, सत्ताईस, सत्ताईस में से कितना माइनस कर रहे हैं, एक माइनस कर रहे हैं। यहाँ देखो तीन का क्यूब कितना हुआ, सत्ताईस हुआ, प्लस में कितना कर रहे हैं, एक कर रहे हैं। यहाँ कितना आया, छब्बीस आया, अनुपात में यहाँ कितना है, अट्ठाईस आया, दो से काट दिया तेरह अनुपात चौदह आ गया। ये आंसर आ गया तेरह और चौदह का अनुपात, तेरह अनुपात चौदह आंसर नंबर। कभी भी ये अलग अलग अनुपात दिए जाएं कि एक्स वाई का अनुपात ये है, आपसे ये वैल्यू पूछी जाए तो बस डायरेक्ट आप वैल्यू रख दो, मान रख दो, आंसर आ जाएगा। ठीक है, बहुत आसान आसान क्वेश्चन है आज की क्लास में, कोई भारी भरकम नहीं है। जो पिछला कॉन्सेप्ट बताया था उसके आज क्वेश्चन करा दे रहे हैं, कल की क्लास में फिर से एक नया कॉन्सेप्ट करा देंगे, ठीक है, फिर उसके क्वेश्चन करा देंगे, साथ में ही कल ही करा देंगे हम उसके क्वेश्चन। देखो फिर से वही क्वेश्चन, एक्स वाई का मान दे रखा है, एक्स का कितना दे रखा है, तीन दे रखा है, वाई का कितना दे रखा है, चार। जहां एक्स दिखाई पड़े वहां पे तीन लिखो, तो आप लिख दोगे सेवन इंटू एक्स है तो थ्री हो जाएगा, plus three into Y, Y की जगह कितना लिख दोगे, फोर लिख दोगे, ठीक है, अनुपात का साइन लगा दोगे, सेवन इंटू एक्स, एक्स की जगह कितना लिख दोगे, थ्री लिख दोगे, minus three into Y, Y की जगह कितना लिख दोगे, तो आप वाई की जगह फोर लिख दोगे, ये फोर लिखा हुआ है तो फोर लिख दिया, बस सॉल्व कर लो। सात का इक्कीस, चार तीन बारह, इक्कीस और बारह जोड़ोगे चलो कितना हो गया, ट्वेंटी वन लिखा है, प्लस में ट्वेल्व लिखा है। इधर पे आप क्या करोगे, ट्वेंटी वन लिखा है, माइनस में क्या लिखा है, ट्वेल्व लिखा है। इक्कीस बारह जोड़ोगे दो एक तीन, दो एक तीन तैंतीस आ गया, इक्कीस में से बारह घटाओगे नौ आ जाएगा, तीन से फिर छोटा कर देंगे ग्यारह अनुपात तीन आ जाएगा, कितना आ जाएगा, ग्यारह अनुपात तीन, बस हमारा आंसर आ गया ग्यारह तीन, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आसान आसान क्वेश्चन है, परेशान ना होइए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, फिर से वही डिट्टो वैसा ही क्वेश्चन है। x का मान रखना है कितना, तो आप कहोगे x का मान तीन रखना है, y का मान कितना रखना है, पांच, तो बस यहाँ पे रख दो, तो आप लिखोगे ten into three plus three into five, फिर लिखोगे five into three plus two into five. बस ये वैल्यू रखनी थी आपको। X की जगह कितना लिखना था, तीन लिखना था, y की जगह कितना लिखना था, पांच लिखना था। तो ये कितना हो जाएगा, कहोगे तीस हो जाएगा, प्लस में पंद्रह हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे पंद्रह हो जाएगा और प्लस में दस हो जाएगा। ये पंद्रह और तीस कितना हो जाएगा, तो आप कहोगे पैंतालीस हो जाएगा। अनुपात में पंद्रह दस कितना हुआ, पच्चीस हो गया, पांच से छोटा कर दो, नौ अनुपात पांच, बस ये आंसर आ जाएगा, nine is to five, option number C. ठीक है, आ गया ना समझ में, मजा आ रहा है ना? कमेंट करके बताते रहो मजा आ रहा, कैसे क्वेश्चन है, आसानी से सीख पा रहे हो, कुछ ऐसा तो नहीं बहुत भारी भरकम है आपको नहीं समझ में आ रहा है।
ठीक है, और अगर अच्छी लग रही क्लास, पसंद आ रहा वीडियो, तो फिर लाइक भी साथ साथ में करते रहो। ये देखिए x बटे पाँच वाई बटे आठ लिखा है। मैंने बहुत बार बताया है, जब भी संख्याएं परस्पर बराबर हो, समान हो, संख्याओं के भाग समान हो, तो उनका व्युत्क्रम ही उनका अनुपात होता है। इसको लिखो x अनुपात y का मान निकालोगे तो लिख दोगे पांच अनुपात आठ। X की जगह कितना लिखना है, पांच, y की जगह आठ लिखना है। X plus five y plus eight लिखा है, तो x की जगह लिखोगे फाइव, प्लस में हो जाएगा फाइव, अनुपात में क्या लिखा है y, y की जगह लिखोगे एट और प्लस में फिर से कितना हो जाएगा एट, तो ये रहा टेन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन, टू से छोटा कर देंगे five into five is to eight हो जाएगा, फाइव एट, ऑप्शन नंबर फोर। बताइए आया समझ में, क्लियर हुआ? डिट्टो बस वही जो बोला गया है उसी को हमें करना है, एक भी परसेंट का मतलब हेडक नहीं लेना है। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन भी वही रिपीट हो गया है क्वेश्चन, डिट्टो वही है पीछे वाला ही क्वेश्चन, ठीक है। चलो ग्यारह नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्यारह नंबर पे क्वेश्चन देखो, मैंने एक कॉन्सेप्ट बताया था, बार बार वही कॉन्सेप्ट बता रहा हूं। अगर संख्याओं के भाग परस्पर बराबर हैं, संख्याओं के भाग कभी भी आपस में समान है, तो उनका व्युत्क्रम या इनवर्स ही उनका अनुपात होता है। तो देखो टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी लिखा है, यही तो लिखा है, बिल्कुल आसान है। ए बी सी का अनुपात निकालना है। हमने पिछली क्लास में आपको ये सिखाया था, क्या सिखाया था हमने कहा दुनिया में जो जिसके साथ में है, दुनिया में जो जिसके साथ में है उसे उससे मतलब नहीं, दूसरा ज्यादा अच्छा लगता है, यही तो बताया था। जैसे ए के साथ टू है, लेकिन ए को टू नहीं अच्छा लग रहा है, थ्री और फोर अच्छे लग रहे हैं, तो मिला के दे दो भाई थ्री और फोर कितना हो गया ट्वेल्व। बी के साथ में कौन है, तो बी के साथ में थ्री है, तो बी को थ्री नहीं अच्छा लग रहा है, ये फोर और टू अच्छे लग रहे हैं, दे दो भाई फोर टू कितना हो गया एट। सी के साथ में कौन है, फोर है, लेकिन सी को फोर नहीं अच्छा लग रहा है, सी तो सी को कौन अच्छा लग रहा है, तीन और दो, तीन और दो का मल्टीप्लाई करके दे दो छह हो जाएगा, छोटा कर दो कितना होगा छह आठ और तीन। क्लियर हुआ, क्या हुआ छह आठ तीन, तो देख लो छह आठ तीन कहाँ दिखा हुआ है, छह आठ तीन, सॉरी चार तीन, छह चार तीन, दो से छोटा किए तो छह चार तीन, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर हुआ, एक लाइन का हमारा क्वेश्चन था। कभी भी संख्याएं अगर परस्पर बराबर हो, बस उनका व्युत्क्रम करो, इनवर्स करो। इसको ऐसे भी कर सकते थे, अगर एबीसी का रेशियो हमें निकालना है तो इसका एक तरीका और ये था, क्या तरीका था, एबीसी का रेशियो निकालना था, ए के साथ में टू है तो वन बाई टू लिख दो, बी के साथ में थ्री है तो वन बाई थ्री लिख दो, और सी के साथ में फोर है तो वन बाई फोर लिख दो। आप एलसीएम ले लो ट्वेल्व, टू सिक्स जा, थ्री फोर जा, फोर थ्री जा, तो आ जाएगा six is to four is to three, six four three, option number C. ठीक है, आप ऐसे करना चाहते हो या जैसे मैंने पीछे बताया।
देख लो, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। संख्याओं के भाग परस्पर बराबर हो तो उनका व्युत्क्रम निकलना है। एक अब के ए बटे एक बटे तीन लिखा है तो इनवर्स हो जाएगा तीन। कितना इनवर्स हो जाएगा? भाई हमने क्या कहा, इनवर्स लिखना होता है। इनवर्स का मतलब होता है व्युत्क्रम लिखना होता है। एक बटे तीन है तो तीन लिख देंगे, एक बटे चार है तो चार लिख देंगे, एक बटे पांच है तो पांच लिख देंगे, तीन चार पांच आंसर आ गया, तीन चार पांच ही आंसर आ जाए। ठीक है, आ गया ना समझ में? चलो आगे चलते हैं, इस पे चलते हैं। यहां भी वही बात है, हमने क्या बताया, अगर संख्याओं के भाग परस्पर बराबर हैं, आपस में समान है, तो उनका व्युत्क्रम करना है, कुछ नहीं करना है, हमें व्युत्क्रम करना है। देखो ए और बी के रेशियो निकालने कितना आसान है। मुझे बताओ ए के साथ कुछ नहीं लिखा है तो वन होगा, वन का इनवर्स तो वन ही रहता है। बी बाई थ्री लिखा है तो लिख दो थ्री। ये बी और सी का है तो बी और सी का हम रेशियो निकाल रहे हैं। बी के साथ कुछ नहीं लिखा है तो वन ही लिख दो, सी के साथ वन बाई टू लिखा है तो उसका मतलब टू हो जाएगा। यहाँ पे इसमें मल्टीप्लाई हम कर दें कितने का, थ्री का, इसमें तो कोई मल्टीप्लाई करने की जरूरत ही नहीं, तो ए बी सी का रेशियो आ जाएगा वन थ्री और two, one three three two just six हो जाएगा, one three six, option number है। या ऐसे भी कर सकते थे, कुछ करने की जरूरत नहीं थी। इनका रेशियो हमने निकाला था वन थ्री, तो बस वन थ्री एक ही में ए बी है, ए का मान वन है और बी का मान थ्री है, तो वन थ्री एक ही है। ठीक है, चलो चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यदि ए का तीस परसेंट, क्या बोला है, ए का तीस परसेंट बराबर लिखा है बी का point two five percent, point two five होगा, परसेंट नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से, पॉइंट टू फाइव ही लिखो केवल, और सी का लिखा है एक बटे पांच। तो देखो कैसे लिखेंगे, एक परसेंट है, एक दशमलव, एक नॉर्मल फ्रैक्शन है, तीनों चीजें इसमें लिखी हैं। आप ए का तीस परसेंट को क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ए इंटू तीस बटे सौ लिख सकते हैं, बोले हाँ लिख सकते हैं, बराबर बी इंटू, देखो पॉइंट टू फाइव लिखा है तो हम इसको लिख सकते हैं पच्चीस और बटे में कितना लिख सकते हैं, सौ लिख सकते हैं, बराबर C into one by five लिख सकते हैं। बोलो लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं, बोले बिल्कुल लिख सकते हैं। जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, इसकी जगह हम लिख देंगे वन बाई फोर लिख देंगे। अब हमें रेशियो चाहिए, क्या चाहिए, रेशियो चाहिए, किसका किसका रेशियो चाहिए, तो आप कहोगे ए बी सी का रेशियो चाहिए। संख्याओं का व्युत्क्रम लिखो, थ्री बाई टेन लिखा है तो हम इसको लिख देंगे ten by three, one by four को लिख देंगे फोर, वन बाई फाइव को लिख देंगे फाइव, थ्री का सब में मल्टीप्लाई कर दो तो आया थ्री टेन ट्वेल्व और फिफ्टीन, बस ये आंसर आ जाएगा टेन ट्वेल्व और फिफ्टीन। थ्री यहाँ है, इनका थ्री का इसमें तीनों चार में मल्टीप्लाई कर दिया तो ये थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, टेन बचा, ये ट्वेल्व हो गया और ये फिफ्टीन हो गया, तो ten twelve fifteen, ten twelve fifteen, option number A. ठीक है, क्लियर हुआ? चलो।
और भाई कमेंट करके बताते रहो कैसा क्या लग रहा है, कैसी क्लास लग रही। थोड़ा सा स्वास्थ्य अस्वस्थ है, एक्सीडेंट हो गया था एक, तो उस चक्कर पे उतना बेहतर तरीके से डिलीवर नहीं कर पा रहा हूँ। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। कोई चीज़ आपको पढ़ना है, कोई कॉन्सेप्ट अलग से पढ़ना है तो उसका भी आप हमें कमेंट कर दीजिए नीचे से, ठीक है, मैं उसको वो भी पढ़ा दूँगा। लिखा है, ये भी देखो बराबर लिखे, एक बटे तीन बराबर बी बटे चार बराबर सी बटे सात। तो कुछ नहीं करना, सबसे पहले तो तुम ए बी सी का रेशियो निकालो। ए बी सी का रेशियो निकालना है, एक बटे तीन है तो तीन हो गया, एक बटे चार है तो चार हो गया, एक बटे सात है तो कितना हो गया, सात हो गया। ए बी सी का रेशियो आ गया तीन चार सात। जहां ए है, जहां बी है, जहां सी है, ये वैल्यू रख लो, लिख लो three plus four plus seven, अपॉस में सी की जगह कितना लिख देंगे सेवन, चार तीन सात सात कितना हो गया, चौदह होगा, चौदह बटे सात आंसर आया कितना, दो, बस ये दो आंसर आ गया, ऑप्शन नंबर, ठीक है, आया समझ में। चलो ये भी कॉन्सेप्ट बता दिया तुम्हें। हाँ ये क्वेश्चन बहुत शानदार है, ये दो क्वेश्चन इस टाइप के मिलेंगे, शानदार क्वेश्चन, इन्हें जरा ध्यान से देखिएगा। कॉन्सेप्ट क्या है, लिखा है यदि ए अनुपात बी बराबर लिखा है सी अनुपात डी, तो हम क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं, स्टार लगा लेना इस क्वेश्चन पे, ये बढ़िया क्वेश्चन है। ए बटे बी बराबर क्या हम ऐसे लिख सकते हैं सी बटे डी, बोले बिल्कुल लिख सकते हैं। अर्थात हम, हमारा मतलब क्या है, ए की जगह हम सी लिख सकते हैं और बी की जगह हम कितना लिख सकते हैं, डी। जहां जहां ए दिखाई पड़े वहां हम सी लिख सकते हैं, जहां जहां बी दिखाई पड़े वहां हम डी लिख सकते हैं। जैसे यहां ए दिखाई पड़ रहा है तो एम ए, ए की जगह हमने सी लिख दिया, प्लस एन सी तो लिखा ही था, बोले हाँ लिखा था, अनुपात है तो मतलब बटे में कर दिया, या अनुपात में ही रखना चाहते हो तो फिर हम अनुपात में भी कर सकते हैं, कोई ऐसा इश्यू नहीं है कि अनुपात में नहीं कर सकते, तुम अनुपात में भी कर सकते हैं। ए बटे बी बराबर हम क्या लिख सकते हैं, सी बटे डी लिख सकते हैं। बड़ा दर्द हो रहा है। एम ए, ए तो ए की जगह हम क्या लिख सकते हैं, तो लिख सकते हैं सी और plus N C, N C तो लिखा ही है ऑलरेडी, अनुपात लगा हुआ है। बी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, डी लिख सकते हैं, तो हम लिख सकते हैं एम डी और प्लस में क्या लिख सकते हैं, एन डी लिख सकते हैं। यहां से देखो क्या कॉमन ले सकते हैं, तो बोले सी कॉमन ले सकते हैं। अगर सी कॉमन ले लिया तो एम प्लस एन हो गया। यहां से देखो क्या कॉमन ले सकते हैं, डी कॉमन ले सकते हैं। अगर डी कॉमन ले लिया तो एम प्लस एन हो गया। ये अनुपात में M plus N, M plus N cancel हो गया, तो आंसर कितना आया, सी अनुपात डी है। तो जो सी अनुपात डी है वही आंसर क्या है, ए अनुपात बी। सी डी और ए बी तो बराबर है, तो या तो ऑप्शन में ए बी दिया होगा या तो ऑप्शन में सी डी दिया होगा, एक ही दिया होगा। या तो ऑप्शन में क्या दिया होगा ए बी, या तो ऑप्शन में दिया होगा सी डी। ठीक है, याद रखना इस टाइप के क्वेश्चन कभी हूं तो आंसर अगर कॉमन कुछ निकल रहा है वही सेम, तो आंसर हमेशा वही संख्या ही होती। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
हाँ ये क्वेश्चन देखिए, ये थोड़ा सा अलग है उससे। इस पे क्या लिखा है, ए अनुपात बी बराबर लिखा है बी अनुपात सी, तो हम इसको लिख सकते हैं ए बटे बी बराबर लिख सकते हैं बी बटे सी, बोला लिख सकते हैं। अगर इसको हम इधर मल्टीप्लाई करें, इसका इधर मल्टीप्लाई करें, तो ए सी बराबर हम क्या लिख सकते हैं, बोले बी स्क्वायर लिख सकते हैं। मतलब जहां भी बी स्क्वायर मिले वहां ए सी लिख सकते हैं। और आपसे पूछा क्या है, ए की पावर फोर पूछा है, अनुपात में पूछा है बी की पावर फोर। आप ऐसे समझो ए और सी है, ए बर, ए, ए सी बराबर क्या लिख सकते हैं, बी स्क्वायर, तो बी की पावर फोर क्या लिख सकते हैं, दोनों पक्षों का स्क्वायर कर दें तो आप लिख सकते हैं ए स्क्वायर सी स्क्वायर। बोलो भाई ए स्क्वायर सी स्क्वायर लिख सकते हैं। तो बस इसकी जगह आप बी की पावर फोर, ये तो ए की पावर फोर लिखा ही है, अनुपात में इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, ए स्क्वायर सी स्क्वायर। अब ये समझिए ए, ए की पावर फोर को ए स्क्वायर और इनटू में हम क्या लिख सकते हैं, फिर से ए स्क्वायर कर सकते हैं। इधर लिख सकते हैं ए स्क्वायर और सी स्क्वायर लिख सकते हैं। ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल हो गया तो आंसर आया क्या, ए स्क्वायर अनुपात सी स्क्वायर। ये हमारा डायरेक्ट आंसर है। ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, स्टार लगा लेना इस पे भी। लास्ट के दो तीन क्वेश्चन है, ये बहुत शानदार है। ए स्क्वायर सी स्क्वायर, कौन सा option, A square C square. जैसे इसके पीछे वाला था, ये भी था, ये अपने आप में यूनिक क्वेश्चन है। और इसके पहले वाले तो खैर नॉर्मल क्वेश्चन थे, उनके हमने तुम्हें तरीके थोड़े से शॉर्ट बताने का प्रयास किया, बाकी क्वेश्चन नॉर्मल थे, लेकिन ये यूनिक क्वेश्चन है अपने आप में, बढ़िया क्वेश्चन, मिल जाएंगे बुक्स में, लेकिन ज्यादातर बच्चा छोड़ देता है। अब इस पे भी देखो, ये भी क्वेश्चन बढ़िया है। ठीक है, क्या क्वेश्चन में लिखा हुआ है, ध्यान दो जरा। लिखा है पी अनुपात क्यू, तो हम लिख सकते हैं पी बटे क्यू, बोले हाँ। बराबर आर अनुपात एस, तो लिख सकते हैं आर बटे एस, बोले हाँ। बराबर टी अनुपात यू, तो लिख सकते हैं टी बटे यू, और बराबर में कितना लिखा है, दो बटे तीन लिखा है। इस बात का मतलब है कि ध्यान से समझिए, इस बात का मतलब है पी आर और टी इन तीनों का मान कितना है, दो है। क्यू एस यू तीनों का मान कितना है, तीन। तो जहां पी दिखाई पड़े, जहां आर दिखाई पड़े, जहां टी दिखाई पड़े, वहां पे हमें दो लिखना है। आप इस क्वेश्चन को जरा इस लाइन को ध्यान दो, लिखा है M P plus N R, तो पी की जगह हम कितना लिख सकते हैं, दो, तो हम लिखेंगे इसको, ध्यान से समझना क्या लिखेंगे, मार्कर चेंज कर लेता हूं। देखो लिखा है एम पी, तो हम पी की जगह कितना लिख सकते हैं, दो, तो हम लिख सकते हैं two M plus N R, R की जगह भी दो लिख सकते हैं, तो two N plus V T, ये देखो क्या लिखा वी टी, और टी की जगह भी क्या लिख सकते हैं, दो, तो लिख सकते हैं प्लस में टू we. बोले ऐसे करके अनुपात लगे थे, क्लियर। अब समझिए एम क्यू, क्यू की जगह, क्यू की जगह हम कितना लिख सकते हैं, तीन लिख सकते हैं, तो हम इस वाले रेशियो में लिखेंगे थ्री एम प्लस में N S, N S, S की जगह देखो एस का मान कितना लिखा है, तीन लिखा है, तो थ्री एन लिख देंगे और प्लस में ऐसे ही थ्री we लिख देंगे। क्यों वी लिख देंगे, क्योंकि we you है और यू का मान ऑलरेडी कितना लिखा है, थ्री लिखा है। अब इसमें से देखो क्या कॉमन मिल गया, दो कॉमन मिल गया, तो हम लिखेंगे m plus N plus V, इसमें भी देखो क्या कॉमन है, तो आप कहोगे तीन कॉमन लिखा है, तो लिखा है m plus N plus V। अब आप समझिए ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो आंसर आएगा कितना, दो अनुपात तीन आएगा। तो हमने आपको थोड़ी देर पहले पिछले इसके पहले के पहले क्वेश्चन था उसमें आपको हमने ये बात बताई थी कि अगर कभी भी संख्याओं के भाग बराबर दिखाई पड़े, आपको ऐसे अनुपात बराबर दिखाई पड़े, आंसर हमेशा वही संख्या होती, वही अनुपात होता है, तो दो अनुपात तीन आ जाएगा। कितना आ जाएगा, दो अनुपात तीन, ये हमारा आंसर आ जाएगा, चाहे दो अनुपात तीन को, चाहे टी यू को, चाहे आर एस को, चाहे पी क्यू को। ठीक है, क्लियर हुआ। ये भी क्वेश्चन बढ़िया था, इस पे भी स्टार लगा लेना, ये भी तुम्हारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आगे कोई क्वेश्चन नहीं है, बस यहीं तक थे। एक छोटी सी स्लाइड बनाई, छोटे से आपको जो हमने पिछली क्लास में पढ़ाया था उसको रिवाइज कराने का प्रयास किया। उम्मीद करते हैं आपको मजा आया होगा, आपने बढ़िया से पूरे क्वेश्चन रिवाइज हो गए होंगे। अब कल की क्लास में नए कॉन्सेप्ट बताएंगे, उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन कराएंगे। ठीक है, थोड़ी सी कल की क्लास लंबी होगी, आ, कल तक थोड़ा सा और मतलब ठीक हो जाऊंगा मैं, तब बेहतर तरीके से पढ़ाऊंगा। अगर वीडियो पसंद आया उसको लाइक करिए, शेयर करिए, और कैसा लगा इसका कमेंट जरूर करिए, नीचे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा वीडियो लगा। अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं हम लोग अपनी क्लास में। Bye bye, take care.